सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाओं में दूसरे पायदान पर आता है चीन। यही नहीं, यहाँ दुनिया के सबसे ज्यादा अरबपति भी बसते हैं। फिर भी चीन विकासशील देशों की सूची में आता है। पापुआ न्यू गिनी और जिम्बाब्वे जैसे देशों को मिलने वाली सुविधाएँ और विशेषाधिकार चीन को भी हासिल है। आज के DNS में हम इन्हीं सवालों के जवाबों से रूबरू होने की कोशिश करेंगे कि क्यों दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था को अभी भी विकासशील देश का तमगा हासिल है। अमेरिका चीन के ट्रेड वॉर के बीच पिछले साल जुलाई महीने में डोनाल्ड ट्रंप ने ट्वीट कर एक नई बहस छेड़ दी थी। ट्रंप ने ट्वीट किया था, दुनिया के तमाम समृद्ध हो चुके देश विश्व व्यापार संगठन के नियमों से बचने और विशेष तरहीज पाने के लिए विकासशील देश होने का दावा कर रहे हैं। बस अब ये और नहीं होगा। मैंने अमेरिकी व्यापार प्रतिनिधि को इसके खिलाफ कार्रवाई करने का निर्देश दिया है ताकि अमेरिका की कीमत पर तमाम देश सिस्टम को धोखा न दे सके। वहीं ट्रंप ने एक अन्य ट्वीट में लिखा था, चीन जो कि एक आर्थिक महाशक्ति है, उसे विश्व व्यापार संगठन में विकासशील देश का दर्जा हासिल है, इसीलिए अमेरिका की कीमत पर चीन तमाम लाभ उठाता है। विश्व व्यापार संगठन अमेरिका के साथ अन्याय कर रहा है। वहीं बीजिंग का कहना है कि उसके पास विश्व व्यापार संगठन में विकासशील देश का स्वघोषित दर्जा और उसकी सुविधाओं को छोड़ने की कोई वजह नहीं है। चीन कहता है कि विकासशील देश के तहत मिलने वाली सुविधाएँ उसका मूल अधिकार है। चीन के वाणिज्य मंत्रालय के प्रवक्ता गाओ फेंग ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि चीन दुनिया की सबसे बड़ी विकासशील अर्थव्यवस्था है, जबकि एशियन सुपर पावर चीन की जीडीपी चौदह दशमलव दो ट्रिलियन डॉलर की है और विकसित देशों में शामिल ऑस्ट्रेलिया की जीडीपी सिर्फ एक दशमलव पाँच ट्रिलियन की ही है। लेकिन चीन इतनी तेजी से बढ़ती अर्थव्यवस्था और तरक्की के बावजूद भी कैसे खुद को विकासशील देश की श्रेणी में शामिल किए हुए है और इसके फायदे कैसे उठा रहा है? आखिर चीन कब ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका की तरह विकसित देश बन जाएगा? ये सारे ऐसे सवाल हैं जो जब तब उठते रहते हैं। दरअसल विश्व व्यापार संगठन में विकासशील या विकसित देश की कोई परिभाषा तय नहीं की गई है और ना ही सदस्य देशों के लिए कोई मानक तय किए गए हैं। ये पूरी तरह से किसी देश पर निर्भर करता है कि वो खुद को किस श्रेणी में रखना चाहता है। डब्ल्यूटीओ संयुक्त राष्ट्र द्वारा घोषित किए गए अल्प विकसित देशों को भी मान्यता देता है। हालांकि वर्ल्ड बैंक ने उच्च आय वाले देश या विकसित देशों की परिभाषा के लिए बारह हजार पचपन अमेरिकी डॉलर प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय का पैमाना तय कर रखा है। चीन की प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय 2017 में 8,690 अमेरिकी डॉलर थी, जो वर्ल्ड बैंक के पैमाने से थोड़ा कम है। इसी के तहत चीन अपने विकासशील दर्जे का बचाव कर सकता है। अन्य देशों की बात करें तो 2017 में मलेशिया के प्रति व्यक्ति सकल राष्ट्रीय आय 9,650 डॉलर थी, जबकि रूस की प्रति व्यक्ति जीएनआई 9,230 डॉलर ही थी। वहीं भारत की प्रति व्यक्ति जीएनआई इसी वक्त में 1830 डॉलर ही थी। हालाँकि विश्व व्यापार संगठन में ये परिभाषा आधिकारिक तौर पर स्वीकार नहीं की गई है। इस संगठन में बढ़ती जीडीपी या किसी अन्य पैमाने को लेकर भी कोई तय सीमा नहीं दी गई है। विश्व व्यापार संगठन के मुताबिक इसके एक सदस्य देशों में से दो तिहाई देश खुद को विकासशील देश मानते हैं, जिसमें भारत और चीन भी शामिल हैं। विश्व व्यापार संगठन के नियमों के मुताबिक विकासशील देशों के लिए कुछ खास प्रावधान है, जिसके तहत दुनिया भर में व्यापार के अवसर बढ़ाने के लिए अपनी प्रतिबद्धताओं को पूरा करने के लिए उन्हें लंबा वक्त दिया जाता है। अमेरिका की तरफ से मांग की गई है कि वैश्विक व्यापार में शून्य दशमलव पाँच फीसदी से भी ज्यादा की हिस्सेदारी रखने वाले देशों और वर्ल्ड बैंक द्वारा तय किए गए उच्च आय वाले देशों को मिलने वाली छूट और सुविधाओं में कटौती की जानी चाहिए। हालाँकि चीन के साथ भारत, वेनेजुएला और दक्षिण अफ्रीका ने भी अमेरिका के इस प्रस्ताव को खारिज किया है। विश्लेषकों का कहना है कि अगर ये लागू भी हो जाता है तो भी चीन को विशेष तरजीह मिलती रहेगी, क्योंकि वो अब भी निम्न आय वाले देशों की श्रेणी में ही आता है, यानी खुद से दिए जाने वाले दर्जे को रोकने का कोई भी तरीका नहीं है। चीन पर बढ़ता कर्ज वैश्विक बाजार के लिए गंभीर नतीजे ला सकता है। चीन विकसित होने से पहले ही ताकतवर देश बन गया है, जो कि अजीब स्थिति है। 1980 और 1990 में चीन गरीब हुआ करता था, लेकिन अब विकसित हो चुका है। अब चीन औद्योगिक पावर हाउस बन चुका है। विकासशील जैसे देशों को मिलने वाली खास छूट की उसे जरूरत नहीं है। अमेरिका ने पिछले जुलाई में डब्ल्यूटीओ की परिषद को एक दस्तावेज सौंपा था, जिसमें उसने चीन को विकासशील देश का दर्जा न दिए जाने को लेकर दलीलें दी थी। अमेरिका ने चीन की अभूतपूर्व आर्थिक वृद्धि, तकनीक और रक्षा क्षेत्र में प्रगति का हवाला दिया था। चीन का भारी भरकम विदेशी प्रत्यक्ष निवेश और उच्च खरीद क्षमता को लेकर भी उसके डेवलपिंग कंट्री के स्टेटस को लेकर सवाल खड़े किए गए। यही नहीं, चीन दुनिया की 100 सबसे बड़ी कंपनियों में से 12 का घर है। इनसे एक बात साफ तौर पर जाहिर होती है कि चीन का विकासशील देश का तबका सिर्फ विश्व व्यापार संगठन के विशेष छूटों और तरहीजों को हासिल करने के मकसद से है। इसके अलावा चीन इन छूटों के ज़रिए कई देशों के साथ व्यापार में भी सहूलियतें लेता आया है। लेकिन अब जबकि दुनिया के सारे देश कोरोना के लिए चीन को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं तो इससे चीन की परेशानियाँ कम होती नहीं दिख रही हैं।